नमस्कार, फीफा वर्ल्ड कप में ग्रुप स्टेजेस के मुकाबले खत्म होने वाले हैं, सिर्फ लास्ट के दो ग्रुपों के मुकाबले बचे हुए हैं। अगर हम ग्रुप ए की बात करें तो ग्रुप ए से नेदरलैंड और सेनेगल वो ROUND OF 16 के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं। वहीं ग्रुप बी से इंग्लैंड और यूएसए ROUND OF 16 के लिए क्वालिफाई हो चुके हैं। अगर हम ग्रुप सी की बात करें तो ग्रुप सी में अर्जेंटीना और पोलैंड ये ROUND OF 16 के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। अर्जेंटीना ने पोलैंड को दो शून्य से हराया, वहीं मैक्सिको ने सऊदी अरेबिया को दो एक से हराया। ग्रुप डी से फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया क्वालिफाई कर चुके हैं नॉकआउट स्टेज के लिए। कल ग्रुप ई के मुकाबले खेले गए जहां बहुत बड़ा उलटफेर हुआ। एक समय पे तो ऐसा लग रहा था कि स्पेन और जर्मनी दोनों टीमें जो है वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएंगी, जब जापान भी दो एक से आगे चल रहा था सेकंड हाफ के शुरुआत में और कोस्टारिका भी दो एक से आगे चल रहा था, तो ऐसा लग रहा था कि जापान और कोस्टारिका दोनों छह छह पॉइंट से क्वालिफाई कर जाएंगे ROUND OF 16 के लिए। लेकिन फिर जर्मनी ने वापसी की और स्कोर को चार दो से मुकाबले को जीता। वहीं स्पेन को हार का सामना करना पड़ा जापान से एक के मुकाबले दो गोलों से। तो इस तरह से जापान और स्पेन ने ग्रुप ई से क्वालिफाई किया है। वहीं अगर हम ग्रुप एफ की बात करें तो मोरक्को अफ्रीकन कंट्री है, उसने टॉप किया सात पॉइंट के साथ, और बेल्जियम जो कि वर्ल्ड नंबर टू कंट्री है वो इस वर्ल्ड कप से बाहर हो गई है। कनाडा और मोरक्को के मैच में मोरक्को ने कनाडा को दो एक से पराजित किया। आज ग्रुप जी के मुकाबले खेले जाने हैं। सर्बिया का मुकाबला स्विट्जरलैंड के साथ होगा, वहीं कैमरून का मुकाबला ब्राजील के साथ होगा। ब्राजील ऑलरेडी एडवांस कर गया है। वहीं ग्रुप एच की बात करें तो पोर्चुगल ऑलरेडी एडवांस कर गया है नॉकआउट स्टेज के लिए। घाना, साउथ कोरिया, उरुग्वे इनमें से कोई भी प्रोग्रेस कर सकता है। तो आज घाना का उरुग्वे के साथ मुकाबला है, वहीं साउथ कोरिया का पोर्चुगल के साथ मुकाबला है। नेदरलैंड का मुकाबला यूएसए के साथ होगा, अर्जेंटीना का ऑस्ट्रेलिया के साथ होगा, जापान का क्रोएशिया के साथ होगा। वहीं ग्रुप जी के विनर का ग्रुप एच के रनर सब के साथ होगा। इंग्लैंड का सेनेगल के साथ होगा, फ्रांस का पोलैंड के साथ होगा, मोरक्को का स्पेन के साथ। वहीं ग्रुप जी के रनर सब का ग्रुप एच के विनर के साथ होगा। तो बहुत बड़ी संभावना ऐसी लग रही है तो नेदरलैंड और अर्जेंटीना का क्वार्टर फाइनल होगा। वहीं जापान क्रोएशिया में से जो भी जीतेगा वो ग्रुप जी का जो विनर है ब्राजील उसके साथ खेलेगा। और ऐसा लग रहा है कि अर्जेंटीना और ब्राजील जो है वो सेमीफाइनल में आपस में भिड़ेंगे। वहीं दूसरी तरफ इंग्लैंड और फ्रांस क्वार्टर फाइनल में भिड़ सकते हैं। वहीं स्पेन का मुकाबला पोर्चुगल के साथ क्वार्टर फाइनल में हो सकता है।